हाई गाईज येर इस्चेजाद एमल and welcome in lection no.25 आज हम local and global variables के बार में देखते हैं इनका scope क्या है and हम इने use कैसे कर सकते हैं in PHP तो start करते हैं do variable define करते हैं dollar 1 equals to 10 control D से same copy बनाते हैं and हम 20 रखते हैं and variable का नाम change करते हैं okay हम function बनाते हैं function का name देते हैं and हम body देते हैं then हम function को call करवाते हैं okay and हम variables देते हैं function को for instance हम दो argument पास करवाते हैं well 1 and well 2 okay हम request करते हैं and हम addition करवाते हैं then हम 20 and 20 argument पास करते हैं local host में जाते हैं file save करवाने के बाद हम PHP 4 के नाम से आपको बता है मेरे पास folder बना हुआ है जैसे ही हम refresh करते हैं आप देख सकते हैं local and global variables.php की नाम से मेरी file बनी हुई है local and global variables जैसे ही हम run करते हैं error दे रहा है line number 8 पे line number 8 क्योंकि हमने semicolon नहीं दिया इसी वजह से line दे रहा है और हमने echo नहीं करवाया echo करवाते हैं आप देख सकते हैं कि 40 आपका echo हो रहा है addition होने के बाद ओके आपके जो यह variables है dollar one and dollar two यह हमारे global variables variable है इनका इसको global है ठीक है जो आपके यह variables है well one well two यह आपके local variables हैं जब तक function चलेगा वो तब तक आप इनको access कर सकते हैं लेकिन function के अंदर लेकिन जैसे ही आप यहां आते हैं dollar one ओके आप echo करते हैं तो आपका यह one echo होगा okay commit करते हैं आप दिख सकते हैं कि जो आपने one defined किया हुआ है वो नीचे आपका access हो रहा है लेकिन जैसे ही आप well one करते हैं आप दिख सकते हैं कि आपको error दे रहा है undefined variable well one ओके तो आप जो locally variable defined किये हुए हैं आपने आप उनको access नहीं कर सकते अपने functions के बाहर ऐसे ही हम आते हैं अगर हम argument नहीं देते ओके सिरफ function लिखते हैं and without argument के हम यो global variables हैं यह functions के अंदर call करवा के देखते हैं कि आया यह call हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं ओके हम एको करते हैं हम जाके सिर्क नेगा रिफ्रेश करते हैं आप देख सकते हैं अन्डेफाइंड वरियेबल्स आप global variables को भी अपने functions में call नहीं करवा सकते हैं ओके तो आपको समझ में आ गया होगा हम देखते हैं कि हम अपने global वरियेबल्स अपने functions के अंदर कैसे कॉल करवाते हैं या अपने function के अंदर जो हम लोकली वेरियेबल्स बनाए हुए वह globally हम कैसे कॉल करवा सकते हैं तो देखते हैं ग्लोबल के नाम से हमारे पास एक कीवर्ड है डॉलर वन कामा डॉलर टू ओके हम डॉलर वन पिलस डॉलर डॉलर वन पिलस डॉलर टू करते हैं एंड हम लाइन टर्मिनेट करते हैं एंड हम उसे डालते हैं डॉलर वन के अंदर ही ओके आपको क्लियरली नज़र आए देन हम एको करते हैं जाके हम रिफ्रेश करते हैं आप देख सकते हैं कि आपके वैरियेबल्स ग्लोबली हैं लेकिन आप विदाउट आर्ग्युमेंट के उन्हें कॉल करवा रहे हैं अप अपने फंक्शन के अंदर ओके जैसे ही आप ग्लोबल कमेंट करते हैं तो आपको एरर दे देदेगा कि जो आप एक्सेस कर रहे हैं वरियेबल्स वह आपके एक्सेस नहीं हो सकते आपने डिफाइन नहीं किये हुए अब एक तरीका यह है कि आप ग्लोबल कीवर्ड यूज कुछ करें और दूसरा तरीका वह बताता हूं अभी लेकिन आप जैसे ही कि दूसरा तरीका देखते हैं बाद में देखते हैं कुछ ओके हम एक ऐसे एक्सेस कर सकते हैं दूसरा हम डॉलर हम वन यहां देंगे इक्वल्स टू कप वेस करते हैं टाइम बचाने के लिए पिलस ग्लोबल वन एन टू और हम एको करवाते हैं यहां पर लाइन नमबर नाइन क्योंके हमने लाइन टर्मिनेट नहीं की आप देख सकते हैं कि आप कब फिर भी एक्सेस हो रहा है जो आपके दो वेरियेबल्स हैं आप दो तरीके से आप एक्सेस कर सकते हैं या तो आप डॉलर ग्लोबल्स एं ब्रैसिस देन सिंगल कोडिशन में वेरियेबल का नाम देंगे आप हम जब आरेस के बारे में देखेंगे तो हम आपको बताएंगे कि आपके मल्टी डैमेशनल एरे या कीज एंड पेर्स का हम कैसे जो है वो कॉम्बिनेशन बनाते हैं और तब आपको यह चीजें जो आप वो भी आप ग्लोबली एकसेस कर सकते हैं उसका भी इसको ग्लोबली होता है तो यह था हमारा लोकल एंड ग्लोबल वेरियेबल्स के बारे में आप चीज़ों को और भी देखें आप अपनी प्रैक्टिस चारी रखें मुझे सबस्क्राइब करना ना पूलिएगा थैंके फ वादें कुदाफेस